साहिला की बावत्रा में दिपावली के दूसरे दिन रियासत काल से चली आरी गुट दोर्ड प्रतियोगिता का हुआ आयोजन तेवाल गुट दोर्ड में ललित प्रतम तो गन मशीन गोड़ी रही दुत्य स्थाण पर सराड़ा चान में तुफान गोड़ा रहा प्रतम तो सीमा गोड़ी रही दुत्या आदुनिक्ता की चका चौन में पर्व मैनाने की मायनी भले ही बदल गए हो लेकिन बावत्रा गाउ में दिपावली पर्व के दूसरे दिन रामा श्यामा पर रियासत काल से चली आ रही गोड़ उन्ट दोड़ की परंपरा आज भी निभाई जाती है पुराने समय से चली रही इस परंपरा को आज भी बखो भी निभाई जाता है इसे देखने के लिए ना केवल इस्थानिय बलकि आस पास के गाउंवों से भी सेगड़ों लोग पहुंचते हैं उत्सा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि इसमें भाग लेने के लिए गोड़ सवार और उन्ट सवार कई महीनों पहले ही अप्याश शुरू कर देते हैं प्रतियोगिता के लिए गोड़ों को भी पूरी तरह तयार किया जाता है दिल्चस्प बात तो यह है कि इस दोड़ का आयोजन भी ग्रामिन अपने स्तर पर करते हैं प्रतियोगिता में अवल आने वाले घोड़े और उन्ट सवार को पुरुस्कृत किया जाता है साहिला सित्री के बावत्रा गाव में दिपावली के दूसरे दिन रियासत काल से चली आरी गुड उन्ट दोड़ प्रतियोगिता का आयोजन राणा मोती सागर घोड़ा मैदान में किया गया प्रतियोगिता का आयजन निम्बवास, महंद, अमरतनात, महराज और केवाय माता मंदिर कमेटी के अध्यक्स ओक सिंग दया एवं पूर प्रतान हर्मत सिंग राजप्रुवित की मौजुदगी में किया गया प्रतियोगिता में कई घोडो वा उटो ने दोड लगई तो वहां मौजुद हर सक्स की एक बार ही सांसे ठहर गई रामा श्यामा की दिन दौपेर बाद चार बजे उट गुड़ दोड प्रतियोगिते का आयजन किया गया जिसमें गुड़ दोड रिवाल चाल के खीम सिंग चोहान बागोड़ का घोड़ा ललीत प्रथम रहा वहीं दुद्य स्थान पर गवर्दान मिंडवास की घोड़ी गन मशीन और तीसरे स्थान पर भान सिंग दैया बावत्रा का घोड़ा पवन रहा वहीं गुट्द और सराड़ा चाल में प्रतम इस्तान पर भैरु सिंग मोकणी का घोड़ा तुफान रहा वह दूसरे स्तान पर मांग सिंग गोयल चोराओ की घोड़ी सीमा रही विजेताओ को केवाई माता मंदिर कमेटी द्वारा समानित किया गया इस सवसर पर मंगल सिंग सायला, हमीर सिंग, नर्पत सिंग चोराओ, मोर सिंग मोकणी, मेग राज सिंग जुन्जानी, जीवान सर्पंच उत्तम सिंग, जेताराम राजपुरुईत, खीम सिंग राजपुरुईत, रान सिंग दैया, नर्पत सिंग दैया, भोपाल सिंग पस्तित रहे अवल आने वाले गोडे का नाम शेत्र में होता है प्रसिद कई वर्सों से चली हारे इस परंपरा में उत्सा से भाग लेते हैं इस प्रतियोगीता के आयोजन के कई माइन है अवल रहने वाले गुड सवार के साथ उसकी गोडे का नाम भी शेत्र में प्रसिद हो कोई लाल बुलेट तो कोई फाइव स्टार दिखाते हैं अपना दमखम दौर में शामिल होने वाले गोड़ों के नाम भी मशूर होते हैं इस दौर में सामिल होने वाले किसी गोड़े का नाम लाल बुलेट तो किसी का बादल होता है तो किसी को सुल्तान नाम से पुकारा जा जूटती है हजारों की भीड गोडों उट की दौट देखने के लिए आसपास के गावों से हजारों की संख्या में लोग पहुचते हैं मैनों से करते हैं अभ्यास बावत्रा गाम में होने वाले इस रोमांचक दौड के लिए उट पालक गुड सवार कई मैनों पहले ही अभ्यास शुरू कर देते हैं इसके लिए वे अपने गोडों उट को ट्रेनिंग भी देते हैं